नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
राइटर मनोज मुंतशिर ने स्वीकार किया है कि आदिपुरुष लिखना उनकी एक गलती थी। दूसरी बड़ी गलती ये कि मीडिया के सामने खराब डायलॉग पर सफाई दी। उन्होंने अनजाने में धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए माफी भी मांगी है। साथ ही उन्होंने कहा कि बाकियों की तरह अपनी गलती सुधारने के लिए उन्हें भी दूसरा मौका मिलना चाहिए। रिलीज के बाद खराब डायलॉग की वजह से उन्हें जान से मारने की धमकियां मिली थी। इस कारण वो कुछ दिनों के लिए भारत छोड़ विदेश चले गए थे। एक बातचीत के दौरान उन्होंने माना कि आदिपुरुष लिखने के दौरान उनसे 100% गलतियां हुई है। उन्होंने कहा, इसमें कोई शक नहीं है। मैं इतना भी इनसिक्योर शख्स नहीं हूं कि अपनी गलती का बचाव यह कहकर करूंगा कि मैंने अच्छा ही लिखा है। ये मेरी ही गलती है, लेकिन इस गलती के पीछे कोई बुरा इरादा नहीं था। धर्म को ठेस पहुंचाने की मेरी मंशा नहीं थी। भगवान राम को बदनाम करने या हनुमान जी के बारे में मैंने जानबूझकर गलत नहीं लिखा है। उन्होंने आगे कहा, मैं ऐसा करने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता। हाँ, मैंने बहुत बड़ी गलती की है। मैंने इस घटना से बहुत कुछ सीखा है। अब आगे से मैं बहुत सावधान रहूंगा। फिल्म रिलीज के बाद अपमानजनक डायलॉग की वजह से मनोज मुंतशिर को खूब ट्रोल किया था। तब उन्होंने मीडिया के सामने आकर सफाई दी थी।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।